नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Ashish और आप सभी का हमारे इस न्यू वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी को बताएंगे कि आप एक ही Messenger पर दो आईडी एक साथ कैसे चला सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक चल रहे वीडियो को मेरे लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल आता है इसको ऑल नोटिफिकेशन पे ऑन कर देना है। इसके बाद एक प्यारा सा कमेंट कर देना है, कमेंट में लिखना है नाइस Messenger ट्रिक। यहाँ पर आपको लिख देना है कमेंट बॉक्स में नाइस Messenger ट्रिक्स, यहाँ पर यह ट्रिक लिख देना है, कुछ भी लिख दीजिए, नाइस Messenger ट्रिक करके आपको सेंड कर देना है। इसके बाद इस वीडियो को आपको शेयर कर देना है व्हाट्सअप पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम, शेयर चैट, स्नैपचैट, सभी जगह इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। दोस्तों पिछली वीडियो में मैंने आप सभी को बताया था कि दो Messenger अपने मोबाइल पर एक साथ कैसे चला सकते हैं, लेकिन इस वीडियो में बताऊंगा कि एक Messenger पर आप दो आईडी कैसे चला सकते हैं। तो आपको सिंपल सा बताऊंगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। सबसे पहले दोस्तों आपको Messenger अपना ओपन कर लेना है। यहाँ पर Messenger मैं ओपन कर लेता हूँ। जैसे आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक अकाउंट जो है आपका ऑलरेडी लॉगिन रहेगा। ये देखिए यहाँ पर अभी प्रोफाइल फोटो नहीं दिख रही, कोई दिक्कत नहीं, ये अकाउंट आपका लॉगिन है। अब दोस्तों आपको इसमें दूसरा अकाउंट लॉगिन करने के लिए सिंपल सा करना क्या होता है, यहाँ पर दोस्तों देखेंगे ये चैट के आइकन जो आपका आता है प्रोफाइल का, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों देखेंगे प्रोफाइल फोटो यहाँ पर आपको दिखाई देगी और यहाँ पर डार्क मोड इनेबल करना चाहते हैं तो इनेबल कर सकते हैं। इस तरीके से यहाँ पर सब कुछ आपको दिखाई देगा। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पर स्क्रॉल करते हुए नीचे आना और नीचे आने के बाद यहाँ पर एक आइकन आपको मिल जाएगा स्विच अकाउंट का। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं स्विच अकाउंट का आइकन मिल जाता है, इस पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर दोस्तों ऐड अकाउंट का एक ऑप्शन मिल जाएगा। अगर मान लीजिए आपका अकाउंट ऑलरेडी बना हुआ है तो आप ऐड अकाउंट पर क्लिक कर सकते हैं। अगर आपको ऐड नया बनाना है तो क्रिएट न्यू अकाउंट पर क्लिक करना है। तो अकाउंट ऑलरेडी बना हुआ है तो ऐड अकाउंट पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों दो ऑप्शन पूछेगा, आपको ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर से लॉगिन करना है और पासवर्ड यहाँ पर डाल देना है। तो यहाँ पर ईमेल आईडी और पासवर्ड मैं फिल कर लेता हूँ, फिर आगे का प्रोसेस आपको बताता हूँ। दोस्तों जैसे ही आप आईडी और पासवर्ड डाल देंगे तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं ये कंटिन्यू का ऑप्शन पूछेगा, तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे, डन पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि मेरा अकाउंट जो है वो यहाँ पर प्रॉपरली खुल गया। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं मेरा अकाउंट जो है वो प्रॉपरली खुल गया और यहाँ पर मेरा जो Messenger है वो यहाँ पर खुल गया है। अब चैट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो चैट्स हैं वो आपको दिखाई देने लगी। दोस्तों अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दूसरा अकाउंट यहाँ पर ओपन हो गया है। यहाँ पर मैं आपको क्लिक करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे, इस आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि दूसरा आईडी जो है वो यहाँ पर खुल गई है और यहाँ पर ये देखिए यूजर्स नेम वगैरह यहाँ पर ये आपका सब दिख रहा है। अब दोस्तों स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद अब अगर आपको पुरानी वाली आईडी ओपन करनी है तो उसके लिए आपको करना क्या है वो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जैसे आपको इस तरीके से आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों एक स्विच अकाउंट का ये देखिए ऑप्शन मिल जाएगा, ये ऊपर नीचे कहीं पर भी आ जा सकता है, लेकिन स्विच अकाउंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि दो आपको ये देखिए आपकी ये आईडी दिख गई और ये एक आईडी दिख गई, ये मेरा फेसबुक पेज यहाँ पर लॉगिन है। तो इस तरीके से आप इसको अगर चलाना है तो क्लिक पर इस पर क्लिक करेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। कंटिन्यू पे जैसे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर ये वाली आईडी जो है वो आपकी ओपन हो जाएगी। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, देखिए ये वाली आईडी ओपन हो गई। तो दोस्तों इस तरीके से आप एक मोबाइल पर दो Messenger की आईडी आप चला सकते हैं। दोस्तों उम्मीद है कि आपको हमारा वीडियो जरूर पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दिए। आज के इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। Thanks for watching my video. जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय दोस्तों।